Hello everyone, welcome to Step Up Academy. I'm Vania Narendra, educator for English language. कैसे हैं आप लोग? ऑलराइट, मैं आ गई हूँ और मेरे साथ आ गए हैं ये प्यारे से गोलू मोलू से पैंडा। भागता हुआ आ गया है वो, है ना। अब भागता हुआ आ गया है वो, जल्दी में इसलिए रहता है बेचारा आजकल क्योंकि सुपर डुपर क्विक रिवीजन जो है अपना चल रहा है। एग्जाम का टाइम है, है ना, एग्जाम होने ही वाले हैं, किसी भी घड़ी जो है हमारे सर पे गाज गिर सकती है। तो क्या है, Super Quick Revision में हम क्या करते हैं, जो चीज़ हमने वन शॉट में बहुत आराम से आहिस्ता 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 पढ़ी है, बहुत डिटेल में पढ़ी है, उसी को हम क्विकली रैप अप करते हैं, राइट। मतलब फटाफट रिविजन जिसको अपन सीधे सीधी भाषा में बोलते हैं। अभी क्या हो रहा है देखो, इसमें हम किसकी बात कर रहे हैं, अभी हम कर रहे हैं हमारा जो आपकी फुटप्रिंट विदाउट फीट है, जो आपकी सप्लीमेंट्री रीडर है, राइट, उसका अगर हम बात करते हैं तो हम उसमें डिस्कशन करने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री की, Midnight Visitor की, ठीक है। Midnight Visitor का सुपर डुपर क्विक रिविजन है। बहुत मज़ेदार सी स्टोरी थी, हमने पूरी स्टोरी पढ़ी है। जब हमने पूरी स्टोरी का नैरेटिव पढ़ा था तो उसमें एक बात थी जो हमें समझ में आती है कि भाई साहब वो जो बात हो रही थी ना कि जेम्स बॉन्ड टाइप का होना चाहिए अगर हमारा कोई स्पाई है या हमारा you know कोई जिसको बोलते ना hi I am Bond, James Bond, या चलो देसी आ जाते हैं तो टाइगर या पठान टाइप का, तो उसमें बेचारे ऑजबल भाई साहब जो हैं वो फिट नहीं बैठते, ठीक है। लेकिन वो फिट अपने फिजिकल फीचर की वजह से नहीं बैठते, लेकिन उनका दिमाग, उनका विट जो है वो सबको सरपास कर जाता है। और किस तरह से जो राइटर है, बेसिकली पोएट बोलने वाली थी मैं, जो राइटर है, ऑथर है, उसने हमें क्या पॉइंट दिया है कि भाई अगर आप अच्छे स्पाई बनना चाहते हैं या आप अच्छा you know secret service agent बनना चाहते हैं तो it is very important that you have your brain at the right place, ठीक है। आप दिखते कैसे हैं, आपका आपका फिजिकल फीचर कैसा है, आप लंबे हैं कि छोटे हैं, काले हैं कि गोरे हैं, नाटे हैं कि मोटे हैं, doesn't matter, right. What matters is your brain power and your wit, right, and your quick wit. और उसी की कहानी जो है हमें यहाँ पे ऑजिबल के थ्रू समझ में आती है। अभी लिखा किसने है, बेसिकली ये रॉबर्ट जे आर्थर की लिखी हुई आप कह सकते हैं एक कहानी है, जो कि आप कह सकते हैं इनका जन्म जो था वो 10 नवंबर 1909 को हुआ था फिलीपींस में, ठीक है। और राइटर है स्पेकुलेटिव फिक्शन के। स्पेकुलेटिव फिक्शन मतलब इसमें आप बात कर सकते हैं एक थ्रिलर है, एक ड्रामा है, एक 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 ट्विस्ट है जो आपको इनकी कहानियों में मिलता है, राइट। और वो बड़ा हाई पॉइंट होता है जब इनकी कहानियाँ जब एंड होने लगती है ना, तो वो जो एंड होता है वो बहुत मज़ेदार होता है, बड़ा ट्विस्ट होता है, कई बार बड़ा सटायर होता है उसमें। इस कहानी में जैसे एक बहुत ही अमेजिंग सा ट्विस्ट है लास्ट लाइन में, ठीक है, तो वो इंपॉर्टेंट है। अगर आप बात करते हैं तो उन्होंने बहुत सारी मिस्ट्री बुक्स लिखी है, लाइक इनका मिस्ट्री और थ्रिलर अगर आप बात करते हैं, सस्पेंस, मिस्ट्री, थ्रिल, ये इनका फोर्टे है राइटिंग का। Alright, Arthur was honoured twice by the Mystery Writers of America with the Edgar Award for the Best Radio Drama. He died on 2nd May 1969 in Pennsylvania, United States of America. ठीक है, अब ये पता है ऑथर के बारे में समझना क्यों इंपॉर्टेंट होता है।
तुम लोगों को लगता होगा कि यार ऑथर के ऊपर कोई क्वेश्चन थोड़ा आता, मैम क्यों बताती है इतना। ऑथर या पोएट के बारे में बच्चे जानना इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि जो आदमी लिख रहा है ना कोई चीज़, वो अगर आपको एक बार उसके बारे में थोड़ा बहुत कुछ बैकग्राउंड या कोई चीज़ पता हो तो आपको एक फ्लेयर ऑफ राइटिंग का आइडिया हो जाता है, है ना। मतलब मैं आपको बताऊँ, राइटिंग अपने आप में ही बहुत बड़ा सिग्नेचर होती है। हर आदमी का लिखने का तरीका जो होगा ना वो अलग होगा, आपका अलग होगा, आपकी फ्रेंड का अलग होगा, किसी बड़े सीजन राइटर का लिखने का तरीका अलग होगा उसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे। तो वो हमें फ्लो समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तो तुम लोग जैसे छोटे हो, 10th वेंथ में हो ना, आगे जाके जब बड़ी क्लासेस में जाओगे तब तुम्हें इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा समझ में आएगी, लेकिन तब जाके नए सिरे से सीखना बड़ा मुश्किल होता है, ठीक है। तो फाउंडेशन एक बार बन जाए ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। अब थीम क्या है भाई, थीम देखो। <clears throat> थीम ये है कि Max was a spy who was over confident and too proud. अब मैक्स कौन प्राणी था? मैक्स ये आदमी था जो कि वो ऑजिबल के रूम में एंटर करता है, ठीक है, उसकी बात हो रही है। अब यहाँ पे दो थीम है, एक तो ये कि ऑजिबल जो कि हमारा यू नो, अ, प्रोटैगनिस्ट है वो फिट नहीं होता, अ, सांचे में, जिसको हम बोलते हैं एक एकदम टिपिकल जो स्टीरियोटिपिकल इमेज है स्पाई की उसकी, उसमें, ठीक है, जो हमारी नज़र में है, जैसे मैंने कहा ना जेम्स बॉन्ड, टाइगर, पठान वाली इमेज में नहीं फिट होता, ठीक है। और मैक्स जो है वो स्पाई है और बिल्कुल दिखने में बड़ा हैंडसम और बड़ा कॉन्फिडेंट टाइप का है, लेकिन बेसिकली इतना प्राउड है, इतना वेन है कि वो अपनी ओवर स्मार्टनेस में गलती कर जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ बताई गई है। His pride blinded him and he thought that wielding a gun would give, give a further edge over the seemingly slow Ausable. Seemingly slow मतलब जो दिख रहा था स्लो, ठीक है। क्यों हमने माना कि वो सीमिंगली स्लो है? क्योंकि उसके फिजिकल एट्रीब्यूट से हमें लग रहा था कि वो सीमिंगली स्लो है, लेकिन क्या वो सीमिंगली स्लो था? सीमिंगली तो मतलब देखने में, पर क्या वो एक्चुअली स्लो था? बिल्कुल नहीं था। वो बहुत बहुत स्मार्ट था और उसने आउटविट कर दिया ये भाई साहब मैक्स को, जो अपने आप को बहुत हीरो समझ रहे थे, ठीक है। However, despite the apparent pride and confidence, Max was utterly unsuccessful. Ausable outwitted him without lifting a finger. मतलब वो गन लेके आया था और ऑजिबल ने एक उंगली तक नहीं उठाई और उसके बावजूद उसको आउटविट कर दिया और मैक्स को मार दिया, ठीक है। सो दिस इज दी थीम कि अगर आप दिमाग से काम लेते हैं तो आपको शारीरिक बल लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, दिमाग ही अपना काम जो है, अगर ट्रिक दिमाग की अगर चल गई ना तो बाकी जितने मसल पावर है वो सब धरा का धरा रह जाता है, ठीक है। तो it is against the brain power and the brawn power, इसके बीच का जो द्वंद है वो भी आपको कहीं ना कहीं बताया गया है। Now Max in fact jumped out out uh, jumped to his own death by taking Ausable's word at face value. Face value मतलब क्या, जिस चीज़ को उसने बोला मैक्स ने बिना कोई, uh, उसको क्रॉस चेक किए, बिना उसको कोई सेकंड थॉट दिए, बिना उसको कोई भी, uh, आप कह सकते हैं कि बिना उसको ऑथेंटिसिटी उन शब्दों की जाने या कुछ भी किए बिना, उसने सिर्फ जो ऑजिबल ने कहा फेस वैल्यू पे उसको मान लिया। And that Led to his doom, right? Thus one learns that one should not be proud and must pay attention to the finer details before attempting to do anything. और इसलिए हमें ये पता चलता है कि first you don't have to be very proud and vain. Second, आप जो भी काम कर रहे हैं you need to know the final finer details about that particular work, right? Third, आपको किसी को भी अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। फोर्थ, आप जो आदमी जैसा दिख रहा है ज़रूरी नहीं है वो वैसा ही हो। You should never जज a book by its cover, ठीक है। और पांचवी चीज़ ये कि सामने वाला अगर आपसे कोई चीज़ कह रहा है, राइट, सो आप उसको अंधों की तरह लाइक पूरा अपना दिमाग और अपनी you know अपनी इंटेलिजेंस और अपनी रैशनैलिटी को ताक पे रख के उसकी बात नहीं मान सकते, even if you are in the situation of very grim situation where it is like life and death की भी सिचुएशन के अगर बीच में हो तो भी थोड़ा सा दिमाग लगा लेना चाहिए, क्रॉस चेक कर लेना चाहिए फैक्ट्स को, ठीक है। सो ये पांच चीज़ें हमें इसमें थीम में नज़र आती हैं। जैसे मैंने कहा कि थीम बेसिकली क्या है, ब्रेन वर्सेस ब्राउन। ये क्या बात हो रही है कि दिमाग और शारीरिक बल के बीच का द्वंद्व जो है वो भी इसकी एक मेजर थीम है। ऑलराइट, चलो अब समरी पढ़ लेते हैं फटाफट। <coughs> देखो भाई, ऑजिबल जो है वो एक सीक्रेट एजेंट है। He is expected to get an important paper. Max, an intruder, enters his room. He wants to get that papers from Ausable. He has a pistol in his hand. Ausable, being quite normal, plays upon a trick on Max and gets him killed without any fighting and shooting. Ausable was staying in a French hotel. A young and romantic writer named Fowler came to meet him. Fowler was disappointed to see Ausable. अब क्या बात हो रही है, ऑजिबल जो है वो सीक्रेट एजेंट है, राइट, और वो एक्सपेक्ट कर रहा है कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स या पेपर जिसको लेने मैक्स जो है उसके कमरे में घुस जाता है, ठीक है, इंट्रूड करता है, घुस जाता है, घुसपैठिए टाइप, ठीक है, और गन वन और पिस्टल विस्टल लेके घुसता है। अब क्या होता है, ऑजिबल जो बहुत नॉर्मल है उसने बड़ी नॉर्मली कोई वो पैनिक नहीं करता, वो हाइपर नहीं होता और बहुत ईजिली वो एक ट्रिक प्ले करता है जिसकी वजह से मैक्स जो है वो अपने डूम पे रीच करता है। अब इसके पीछे की कहानी क्या थी कि ऑजिबल जो है वो एक फ्रेंच होटल में रहता था, which is not a very well off French hotel, kind of a normal C French hotel थी, not a very fancy and swanky of the hotel जैसे हम देखते हैं कि हमारे you know secret service agents रुकते हैं, वैसी कुछ भी नहीं थी, बहुत ही ऑर्डिनरी नॉमिनल सी होटल थी जिसमें वो रहता है और उसके सिक्स्थ फ्लोर पे उसका रूम होता है, ठीक है। और एक यंग और बहुत ही रोमांटिक सा एक, एक राइटर है जिसका नाम फाउलर है और वो आता है इसके साथ, ऑजिबल के साथ, और वो बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाता है उसका रूम देख के और ऑजिबल को देख के, क्योंकि उसके दिमाग में ही रहता है कि मतलब सीक्रेट सर्विस एजेंट और मतलब ना स्पाई, तो मतलब बहुत ही चकाचौंध सा होगा, स्वैंकी सा होटल रूम होगा और वहाँ पे बढ़िया से जैसे अपन दिखाते हैं ना कैबरे में लड़कियाँ घूम रही होंगी और इस तरह का वो उसके दिमाग में कुछ इमेज रहती है, बिल्कुल एकदम टक्सीडो में पहना हुआ एंड क्या वो, वो, आ, बोलता है कि Vodka martini shaken but not stirred वाला कुछ कुछ इमेज रहती है उसके दिमाग में, ठीक है। वो सब उसके दिल के अरमा जो है वो चकनाचूर हो जाते हैं, आंसुओं में बह जाते हैं ऑजबल को देख के। ये तो कहीं से भी नहीं लग रहा कि सीक्रेट सर्विस एजेंट होता है। तो फाउलर बहुत ही बहुत ही डिसअपॉइंटेड रहता है, ठीक है, उससे मिलके। और ये बात ऑजबल भी समझ जाता है और वो कहता है कि हाँ तुम्हारा, तुम्हारे दिल के अरमा बिल्कुल आंसुओं में बह गए ना मुझे देख के, मतलब मैं तुम्हारे उसके जो तुम सोच के आए थे मैं उस पर फिट नहीं बैठ रहा हूँ, राइट। तो अब इसमें मरता क्या नहीं करता, बोलेगा तो क्या। और जैसे ही ये सब बात हुई तो अब हुआ क्या, he was a sloppy fat fellow. His room was at the top and sixth floor of the musty and gloomy hotel. ठीक है? When they both entered the room, the Ausable, uh, and Ausable switched on, they found that the man was standing in the center of the room. He had a pistol in his hand. He was the first thrill of the day for the Fowler. The name of the man with the gun was Max. अब क्या हुआ कि यहाँ पे ऑब्वियसली, uh, फाउलर के लिए this was the first thrill of the day, जो कि उसने एक्सपेक्ट किया था क्या कदम कदम पे रोमांच होगा अगर वो सीक्रेट सर्विस एजेंट से मिल रहा है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। तो जैसे ही वो रूम में एंटर हुए, राइट, ये मोटू से स्लोपी से, अ, सीक्रेट एजेंट के साथ वो रूम में एंटर होता है, लाइट ऑन होती है, वहाँ पे एक आदमी खड़ा है गन के साथ। तो ये पहला थ्रिल था जो उसने एक्सपेक्ट किया था कि ऐसा हो सकता है, ये पहली ऐसी चीज़ यहाँ पे हो रही थी। और वो आदमी जो गन लेके खड़ा था वो कौन था, मैक्स था, ठीक है। He said that he had come there to snatch the report from Ausable which he was expecting to receive. Ausable remained silent and cool. He seemed to be angry with the management of the hotel. He cocked up the story about the balcony. He told him that there was a balcony just below the window of his room, and last month too an unknown person had entered the room through that balcony. अब इसमें हुआ क्या कि ये सब कुछ देखने के बाद भी ऑजबल बहुत कूल है, ठीक है। बस वो कहता है कि यार ये मैं ना अब, अब ये बात जो है मैं ये मैनेजमेंट के सामने लाने वाला हूँ और मैं मैनेजमेंट को बहुत आड़े हाथ लेने वाला हूँ। हर बार का तमाशा है यार, हर बार का तमाशा है। मेरे बैल्कनी के बाहर के, के बा-, मेरी जो विंडो है उसके बाहर की बैल्कनी है, इनको बंद करनी चाहिए थी। इनको इन्होंने कहा था पिछली बार भी कि सील कर देंगे, वहाँ से भी एक इंट्रूडर पिछले महीने घुस गया था मेरे रू-, रूम में। हर बार का वो नाटक है ये। तो ये वो क्या करता है, ये कॉकअप करता है वो स्टोरी कि उसकी बैल्कनी, अ, उसके र-, जो रूम के बाहर की जो विंडो है उसके बाहर बैल्कनी, अब अंधेरा था तो दिखाई तो किसी को दे नहीं रहा था, लेकिन उसने इस तरह से इसको बोला कि you know I have a, I have to really, uh, you know address management with this problem, ऐसा वैसा करके। तो कि एवरी टाइम लाइक ऑजबल के अलावा वहाँ पे फाउलर और मैक्स दोनों को ये लगा कि हाँ वहाँ पे शायद विंडो के बाहर कोई बैल्कनी होगी, मीन्स ऑब्वियसली उसने इतने कन्विक्शन से बोला एंड वो, अ, यकीन दिलाने के लिए बोल रहा है, ऐसा उसका टोन नहीं था। उसे बहुत झल्लाते हुए या इनैक्ट किया कि एक्चुअली उसके विंडो के बाहर कोई बालकनी है जिसमें से पिछले सा-, महीने भी कोई इंट्रूडर्स घुस गए थे, ठीक है। Max told Ausable that he had used the master key to enter the door. पर मैक्स बोलता है कि मैं वहाँ से नहीं आया हूँ, मैंने मास्टर की का इस्तेमाल किया है तुम्हारे रूम में आने के लिए। But he wished that he should have entered through the balcony way. कहता है लेकिन अगर मुझे पता होता कि नीचे कोई बालकनी है तो मैं ज़रूर इस्तेमाल करता, लेकिन मुझे ऐसा कुछ आइडिया नहीं था, तो मैं सिर्फ मास्टर की से सीधे सीधे घुस गया हूँ।
और वो कहता है कि अगर मुझे पता होता बालकनी है तो वो ज़्यादा आसान काम था, मुझे अभी तो बहुत पापड़ बेलने पड़े तुम्हारे रूम में आने के लिए। There was still half an hour for the report to arrive, अभी भी आधा घंटे का टाइम था। अब वहाँ पे क्या होता है, there was a sudden knock at the door. Ausable smiled. He said it must be police because he himself had called them for the protection of such an important report. तो जैसे ही नॉक होता है डोर पे तो ऑजबल थोड़ा सा स्मर्क देता है, स्माइल देता है और कहता है अरे पुलिस वाले होंगे, मैंने उनको कहा था कि आप पहले आ जाइएगा to keep a check on me because इतनी इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है तो कुछ भी हो सकता है, राइट। तो उसमें क्या होता है, कुछ भी हो सकता है। चलिए मैं इसके आगे की स्टोरी आपको सुना दूँ कि कुछ भी हो सकता है। और इसके बाद क्या होता है, इसके बाद ये होता है कि जब वो मैक्स जो है वो घबरा जाता है बहुत ज़्यादा नाम सुन के पुलिस का, और वो कहता है कि तुम पुलिस को कुछ नहीं बताओगे, ठीक है। और वो गन को पॉइंट करता है किसके सामने, ऑजबल के ऊपर और वो फाउलर के ऊपर, और वो उस पर जाके बैठ जाता है विंडो पे, और विंडो पे जाके पेन पे बैठ जाता है, और वो बिल्कुल एकदम you know उस पर रहता है कि अगर कोई आया तो मैं शूट कर दूंगा। फिर से ठक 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 नॉक होती है, और इस टाइम पर उसको लगता है कि अब तो फिर ये ऑसबल उसको कहता है कि देखो अगर मैं दरवाज़ा नहीं भी खोला तो पुलिस है, राइट, वो दरवाज़ा तोड़ देगी। तो फिर खट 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 और नॉक होती है। अब इस टाइम पे क्या होता है, ये फाउलर सोचता है कि ठीक है मैं जा रहा हूँ अभी, ये कहता है मैक्स मैं ठीक है मैं भी जा रहा हूँ, अभी मैं बालकनी में हूँ, जब वो चले जाएँ उनको जल्दी यहाँ से रवाना करो और फिर मैं वापस आता हूँ। और फिर ये पे, विंडो पेन के उस तरफ कूदता है ये सोच के कि बालकनी, और पता चला बालकनी वहाँ पे है ही नहीं, और सिक्स फ्लोर से धाम करके नीचे गिरता है, ठीक है। ऑब्वियसली क्या होगा, या तो हड्डी हड्डी पसली टूट गई होगी या फिर मोस्ट प्रोबेबली मर गया होगा, ठीक है। और पता क्या चलता है बाद में, फाउलर देखता है कि वो दरवाज़ा खोलता है जब पॉसिबल, तो वहाँ पे दरवाजे पे कौन है, दरवाजे पे भाई साहब वेटर है और हाथ में उसके ट्रे है और ऑर्डर प्लेस किया था ऑसिबल ने, और वो वेटर जो है वो वो ऑर्डर प्ले ऑर्डर देने आया था। ऑलराइट, तो इससे हमें पता चलता है क्या कि ऑजबल ने किस तरह से आउटविट किया मैक्स को, और मैक्स पे बिना एक उंगली उठाए भी अपने रास्ते का कांटा जो मैक्स था उसको साफ कर दिया। और आपको क्या लगता है फाउलर अब फाइनली जो बहुत अंडर एस्टिमेट कर रहा था और बहुत दिल दुख गया था कि यार ये किस टाइप का सीक्रेट एजेंट है, अब उसको एक्चुअली थोड़ा सा वो सेटिस्फाइड हुआ होगा कि now this is what we call a real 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 secret service agent and a smart guy. Alright, so on this note I am signing off. And last की ऑब्वियसली दो एक स्लाइड नहीं थी पर स्टोरी मैंने आपको सुना दी, तो I am sure आपको अच्छा लगा होगा। स्टोरी समझ में आ गई है पूरा। ऑब्वियसली अभी तक क्या कर चुके हो, Step Up Academy को कर चुके हो सब्सक्राइब, तो मुझे बोलने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। कोई इसमें बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस वैसा था नहीं, लेकिन अगर कुछ समझ में दिक्कत नहीं आई हो आई हो तो नीचे लिख सकते हो। Alright, okay, so I am signing off. Panda is saying bye bye, take care of yourself, do very well in the exam. Thank you so much.